मुकेश सहनी की पिता की हत्या ने पूरे बिहार को हिला कर रख दिया है मुकेश सहनी की पिता के निर्मम तरीके से हत्या की गई हलाकि हत्या की क्या कुछ वज़ा है पिलहाल सामने नहीं आई है पुलिस पूरे मामले पर जांच में जुटी हुई है वह इस पूरे मामले में SIT की टीम भी गठित कर दी गई है आपको बता दे कि इस पूरे मामले में पुलिस ने प्रथम दिश्टिया चूरी का मामला बताया और बताया कि चूरी की नियत से शायद लोग घर में घुसे थे जिसके बाद उन्हें अकेला पाकर उनकी हत्या कर दी गई इसी के साथ इस पूरे हत्या के मामले में मुकेश सहनी के पिता जितन सहनी के संदूक की बात पुलिस बार बार कह रही थी कि उनके घर से संदूक उठाकर पुलिस ले गई है इसे बीच अब जितन सहनी का वो संदूक पुलिस के हाथ लगा है जिसे चोर घर से उठा कर बाहर ले गए थे और घर के पीछे पानी में पेक दिया था वो तस्वीरे एक बाज़र आप देखे किस तरीके से पुलिस के हाथ ये संदूक लगी है इस पूरे संदूक पर पुलिस और लोगों की नज़र टिकी हुई है कि आखिर संदूक में असा क्या था जिसके कारण जितन सहनी जो इतने साधारन व्यक्ती थे इतने साधारन जिंदगी जी रहे थे चोर उनके घर में खुशते हैं और सब कुछ छोड़ कर उनकी हत्या के बाद इस संदूक को घर से उठा कर बाहर लेते हैं फिलाले संदूक का खुलना अभी बाकी है देखना होगा कि संदूक से क्या बड़ा राज निकल करके सामने आता है बीरोरीपोर्ट टिहाता